प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से क्लास 10th और 12th के बच्चों के लिए हिंदी का एक सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जीवन परिचय के बारे में बात करने वाला हूं। और प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है वासुदेव शरण अग्रवाल का जीवन परिचय। बच्चों, ये जो जीवन परिचय है बोर्ड के पेपर में हर साल और हमेशा पूछा जाता है और ये बोर्ड के पेपर में हमेशा क्वेश्चन नंबर पांचवा में पूछा जाता है। तो बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को यही बताऊंगा कि बोर्ड के पेपर में आप सभी लोग जीवन परिचय किस तरीके से लिखोगे, कैसे लिखोगे कि आपका एक भी नंबर ना कटे और बोर्ड के पेपर में 95% अच्छे से अच्छे अंक स्कोर कर सकते हैं। बच्चों, बोर्ड परीक्षा में टॉपर ऐसा ही लिखते हैं जीवन परिचय। यह जो टॉपिक है बोर्ड के पेपर में हमेशा पूछा जाता है और एक क्वेश्चन नंबर पांचवा में पूछा जाता है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को यही बताऊंगा कि जीवन परिचय लिखते समय आप सभी को बोर्ड के पेपर में कौन कौन सी गलतियां नहीं करना है और बोर्ड के पेपर में कैसे लिखोगे जीवन परिचय कि आपका एक भी नंबर ना कटे और फुल में फुल मार्क्स आपको यहाँ पे मिलने वाला है। ठीक है, तो बच्चों, आज का जो हमारा वीडियो होने वाला है सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। वीडियो को ध्यान से देख लेना, अंत तक जरूर देखना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में सारे बेल आइकन भी प्रेस कर देना। ठीक है, आओ समझते हैं। सबसे पहले आप सभी को यहाँ पे हेडिंग लगाना होगा प्रश्नोत्तर संख्या 5। ठीक है, आप सभी को ब्लैक पेन का इस्तेमाल करना है, इस तरीके के कलर का इस्तेमाल नहीं करना है। ठीक है, मैं आप सभी को यहाँ पे अट्रैक्टिव दिखाने के लिए, बढ़िया दिखाने के लिए मैं यहाँ पे अदर कलम का या अदर पेन का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे लिख दोगे हेडिंग। ठीक है, प्रश्नोत्तर संख्या 5, यहाँ पे पांचवा का क होगा तो क लिख देना, ख होगा तो ख लिख देना। ठीक है, सबसे पहले फिर उसके बाद यहाँ पे लिख देना जीवन परिचय, बढ़िया से हेडिंग लगाकर लिखना है जीवन परिचय। और यहाँ पे आप सभी को अंत में जो हेडिंग लगाना है यहाँ पे वासुदेव शरण अग्रवाल जी का यहाँ पे हेडिंग लगा लेना है, ताकि एग्जामिनर को समझ आ जाए कि आप किस सब्जेक्ट के बारे में या किस कवि का या किस लेखक का जीवन परिचय आप यहाँ पे लिख पा रहे हैं। ठीक है, इतना हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब यहाँ पे अब आगे हम हेडिंग लगाएंगे, इसी में लिखेंगे कि डॉक्टर अग्रवाल का जन्म। अब यहाँ पे देखो जो जन्म वाली बातें हैं, ठीक है, यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिख दिया कि डॉक्टर अग्रवाल, अग्रवाल मतलब कि वासुदेव शरण अग्रवाल। ठीक है, तो डॉक्टर अग्रवाल का जन्म सन 1904 ईस्वी में मेरठ जनपद के खेड़ा ग्राम में हुआ था। अगर आप चाहो तो इसको हेडलाइट भी कर सकते हो, ठीक है, 1904 को। और यहाँ पे जो खेड़ा गांव है इसको भी हेडलाइट कर सकते हैं। ठीक है, तो डॉक्टर अग्रवाल का जो जन्म है सन 1904 ईस्वी में होता है और कहाँ पे होता है, मेरठ जनपद के, ठीक है, मेरठ के यहाँ पे खेड़ा नामक ग्राम में हो जाता है। ठीक है, इतना बात क्लियर है, कोई दिक्कत किसी बात का दिक्कत नहीं है। इन्होंने काशी विश्वविद्यालय से एम ए, ठीक है, यानी कि ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन यहाँ पे प्राप्त किया था। इन्होंने काशी विश्वविद्यालय से एम ए तथा लखनऊ विश्वविद्यालय से पाणिनिकालीन भारत नामक शोध प्रबंध पर डिलीट की उपाधि प्राप्त की। ठीक है, इतना बात लिख दिए, कोई इनका साहित्य में स्थानीय हो गया। ठीक है, अब यहाँ पे हम इसी में ये लिखेंगे कि डॉक्टर अग्रवाल काशी हिंदू विश्वविद्यालय में पुरातत्व एवं प्राचीन इतिहास विभाग के अध्यक्ष भी रहे, ठीक है। और वाद में आचार्य पद को सुशोभित किया। वाद मतलब वाद विवाद जो भी होता है आपका संगीत में, ये क्या किए, एक अध्यक्ष भी रहे और उस पद को भी सुशोभित किया है, ठीक है। डॉक्टर अग्रवाल लखनऊ तथा मथुरा के पुरातत्व संग्रहालयों में निरीक्षक पद पर तथा दिल्ली के, ठीक है, राष्ट्रीय संग्रहालय में अध्यक्ष तथा आचार्य पद पर भी कार्य कर चुके हैं, ठीक है। इतना बात इनकी जो भी मतलब कि कहानियां है इसके बारे में आप देखो बना करके लिख सकते हो। सबसे मेन मोटो यहाँ पे ये है कि सबसे पहले इनका जो जन्म है, जन्म का डेट यहाँ पे याद रखना है और जन्म कहाँ पे हुआ, किस जगह पे हुआ, ये याद रखना है। बाकी इनके बीच में जो भी बना करके लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। ये होता है ट्रिक होता है बोर्ड के पेपर में जीवन परिचय लिखने का सही तरीका। लेकिन अंत में आप सभी को ये बात अंत में जरूर लिखना है कि सन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में डॉक्टर अग्रवाल का देहावसान हो गया, ठीक है। मतलब देखो ये सबसे पहले मृत्यु दिखाओगे, ठीक है, सबसे पहले क्या दिखाओगे, जन्म, उसके बाद मृत्यु दिखाओगे, और बीच में जो भी बातें इनसे जीवन से रिलेटेड है याद नहीं या फिर भी बना करके लिख सकते हो। ये जीवन परिचय लिखने का सही तरीका होता है, ठीक है। समझ में आ गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और बोर्ड के पेपर में देखो रचना का भी नाम पूछता है कि भाई रचना का नाम भी बताना है, साहित्य में स्थान भी बताना है, तो रचना का नाम कैसे लिखोगे, तो इनकी प्रमुख रचनाओं का विवरण निम्नलिखित है या निम्नवत है, कैसे लिखोगे। सबसे पहले लिख देना यहाँ पे पृथ्वी पुत्र, कल्पलता, कल्पवृक्ष, भारत की एकता, पाणिनिकालीन भारतवर्ष, पद्मावत, ठीक है, संजीवनी, ठीक है। इस तरीके से इनकी जो भी यहाँ पे दो तीन यहाँ पे रचना, ऐसा मैं आप सभी को पूरा बता दिया, आप सभी को दो तीन या दो एक दो यहाँ पे लिख दोगे तो आपका पूरा नंबर मिल जाएगा, ठीक है। इतना बात समझ में आ गया। अब अंत में ये चीज़ लिखना है जरूर कि साहित्य में इनका स्थान किस तरीके से है, क्योंकि ये बोर्ड के पेपर में लिखता है कि भाई देखो कि डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल का जीवन परिचय साहित्यिक परिचय देते हुए लिखिए, ठीक है। अब की बार बोल रहा है कि भाई साहित्यिक परिचय देते हुए लिखिए। अब साहित्यिक परिचय मतलब कि साहित्य में इनका क्या क्या रोल है, क्या क्या योगदान है, उसके बारे में यहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे कि भारतीय संस्कृति और पुरातत्व के विद्वान डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल का निधन या निबंध, हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, साहित्य अत्यधिक समृद्ध है। विचार प्रधान निबंधों के क्षेत्र में तो इनका योगदान अविस्मरणीय है। और, और अविस्मरणीय का अर्थ क्या होता है, जिसे हम भूला ना जा सके, ठीक, ठीक है, जिसे हम भूल ना सके, ठीक है। यहाँ पे अगली लाइन लिखेंगे, निश्चय ही हिंदी साहित्य में इनका मूर्धन्य, ठीक है, या, या क्या लिख सकते हैं, मूर्धन्य स्थान है। मूर्धन्य स्थान मतलब ये होता है कि मतलब कि एक अजीब, ठीक है, इकलौता, मतलब इनके जैसा साहित्य में स्थान किसी का नहीं रहा होगा। इस तरीके से यहाँ पे हम बातें बना करके लिख सकते हैं। तो मेरे बच्चों अगर आप बोर्ड के पेपर में इस तरीके से अगर पूरे के पूरे बढ़िया से लिखते हो तो बोर्ड के पेपर में आपका एक भी नंबर नहीं कटेगा और पूरे के पूरे नंबर यहाँ से मिलने वाला है, ठीक है। एक बात और, अगर आप इन सभी जितने भी यहाँ पे जीवन परिचय हैं, कवि का जीवन परिचय है या लेखक का जीवन परिचय है, अगर आप इन सभी जीवन परिचय का पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल का नाम है Online study series, आप सर्च करोगे तो यहाँ पे मिल जाएगा, वरना डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हो, इसमें भी दे दिया सकता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।